नमस्कार, स्वागत है आपका CIV इंडिया नूज में खबरों की तह तक हर खबर पर तीखी नजर भूमते घुमाते हम पहुचे हैं जनपत बहराईज के बक्सी पुरा गाउं में बात करेंगे 2019 की, कौन बनेगा 2019 का परधान मंतरी क्या मोदी जी मारेंगे मैदान या जनता बदल देगी दिल्ली का सुल्तान जैसा कि आप सब जानते हैं कि 2019 का चुनाओ नजजी का चुका है सारी राजनितिक पार्टियां अपना अपना दम दिखाने में लगी हुई है एक तरफ विपच गटबंदन है तो दूसरी तरफ बिजेपी अकेले ही चुनाओ लड़ेगी क्या होगा गवन बनेगा 2019 का बास्सा किसके सर पे होगा ताज कमल खिलेगा या नहीं जनता जनारधन क्या सोच रही है क्या चल ला है जनता के मन में जिन जनता ने 2014 में ओड दिये थे क्या उनके वादे पूरे हुए या नहीं इनी सब बातों को जानने के लिए हम तीधा जनता से बास्चीत करेंगे और जानेंगे कि किसे बनाएंगे 2019 का परदान मंत्री हाँ चाचा क्या नाम है आपका मस्तराम पाल दी ये बताईए किसे बनाएंगे 2019 का परदान मंत्री राहुल दी को बनाएंगे कांग्रेस पार्टी को बनाएंगे कांग्रेस पार्टी आप पता है चाचा क्या नाम है कनाया लाल जी 2019 का चुनाव आ रहा है किसे बनाएंगे 2019 का परदान मंत्री कमल बीजेपी को बनाएंगे मोधी जी ने काम किया है मोती जी को बनाएंगे परदान मंत्री आप बताएं भया किसे बनाएंगे परदान मंत्री राहूल जी को यहाँ पर एक तरहर वीजेपी के लोग है एक तरहर कांग्रेस के लोग है हाँ चाजा जी क्या नाम है आपका बंसीलाल जी 2019 का चुनावारा किसे बनाएंगे परधान मंतरी जो काम करेगा उसे बनाएंगे परधान मंतरी परधान मंतरी कोई हमार काम राष चल लहीं है आवास मिला या नहीं मिला तो इसका मतलब आपको आवास नहीं मिला जो आपका काम करेगा उसे बनाएंगे परधान मंतरी आप किसे बनाएंगे पर्दान मंत्री नहीं बनाएंगे किसे को नहीं बनाएंगे इसलिए कि मोधी हमारा रुप्या बंदो करा ही दिया धी जी नोड बंदी किये थे, वही कराया था, और नोड बंदी में फाइदा हुआ, तो मैं बता रहा हूँ कहानी, इस में पड़ जाएगा दिल्ली तक, दिल्ली तो है लक्सन चलाएगा, इसलिए जिसे मोडी नोड बंद कराहिए, हम लोग काम नहीं पाते थे, हम लोग भीं अगर हम हाति जालेंगे तब ही जाएगा वही पाइगा आवास नहीं मिला हैं आप मोदी पसंद करते हैं किया आप मोदी जी को पसंद करते हैं अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी तो खबर को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथ ही स्क्रीन पर दिखरें घंटी को दबाएं ताकि आप तक हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें